हेलो स्कॉलर्स, आज हम एक कहानी पढ़ने जा रहे हैं। किसकी कहानी पढ़ेंगे? जंगल के राजा शेर की कहानी पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ में एक आलसी शेर के बारे में बताया गया है। शेर तो मांसाहारी होते हैं, वे मांस खाते हैं और अपना भोजन खुद शिकार करके खाना पसंद करते हैं। लेकिन इस कहानी में जो शेर है वह शिकार नहीं करता, तो क्या वह अपना खाना खा पाता है या नहीं? तो आज वो हम इस कहानी में जानेंगे। इस पाठ का नाम है Sheruda. पेज नंबर 94। Sheruda बहुत बड़ा शेर था। वह जंगल का राजा था। वह बहुत आलसी हो गया था, मेहनत नहीं करना चाहता था। इसी कारण भोजन के लिए शिकार भी नहीं करता था। जंगल के सभी पशु पक्षी उसके लिए भोजन लेकर आते थे। Sheruda एक बहुत बड़ा शेर था। वह जंगल का राजा था, लेकिन वो बहुत आलसी हो गया था। वह मेहनत नहीं करना चाहता था। इसी कारण वह शिकार करने भी नहीं जाता था और जंगल के सभी पशु पक्षी डर के कारण उसके लिए भोजन लेकर आते थे। एक दिन Sheruda को बहुत भूख लग रही थी। मुझे खाना दो, मैं भूखा हूँ। गरर, वह गुर्राया। वह गुस्से से गुर्राया क्योंकि उसे बहुत भूख लग रही थी। एक छोटा खरगोश कूदता हुआ आया। Sheruda, एक लाल गाजर खाओगे? खेत से अभी निकाल कर लाया हूँ, उसने पूछा। चले जाओ, गाजर तो खरगोश खाते हैं, मुझे भोजन चाहिए, मैं भूखा हूँ। गरर, Sheruda चिल्लाया। अब उसके पास एक छोटा सा खरगोश आता है। वह Sheruda के लिए क्या लेकर आया है? लाल गाजर। वह कह रहा है कि Sheruda, लाल गाजर खाओगे? अभी अभी खेत से निकाल कर लाया हूँ। तो Sheruda ने उत्तर दिया, नहीं, गाजर तो खरगोश खाते हैं, मुझे अपना भोजन चाहिए। वह गुस्से से चिल्लाया।
अब एक हरा तोता उड़कर आया। तोते ने पूछा, क्या यह आम खाओगे? बड़ा मीठा और रसीला है। उसकी चोंच में एक पीला आम था। Sheruda गुस्से में बोला, नहीं नहीं नहीं, आम तो तोते खाते हैं। जब एक तोता वहाँ उड़कर आया तो उसने पूछा, क्या यह आम खाओगे? बड़ा मीठा और रसीला है, रस से भरा हुआ है। उसकी चोंच में एक पीला आम था। Sheruda गुस्से में बोला, नहीं, आम तो तोते खाते हैं। गरर, मुझे अपना भोजन चाहिए, मैं भूखा हूँ। वह बहुत देर तक दहाड़ता रहा, क्योंकि उसे अपनी पसंद का भोजन नहीं मिल रहा था, तो वह गुस्से में बार बार दहाड़ रहा था। अब एक बंदर आया। एक भूरा बंदर भागता हुआ आया। उसने कहा, Sheruda Sheruda, लो यह मूंगफली खाओ, तुम्हारी भूख मिट जाएगी। अब बंदर उसके लिए क्या लेकर आता है? मूंगफली। लेकिन क्या जवाब देता है वो? नहीं नहीं नहीं, मुझे भोजन चाहिए। गरर, Sheruda फिर गुर्राया। उसने बंदर से मूंगफली भी नहीं ली। वह फिर से गुर्राने लगा। उसे अपनी ही पसंद का भोजन चाहिए था। अलग-अलग जानवर उसके लिए अलग-अलग तरह के भोजन ला रहे थे, लेकिन उसे वो नहीं खाना था। उसे अपनी पसंद का यानी कि मांस खाना था, क्योंकि शेर तो मांसाहारी जानवर होता है, तो उसे वही खाना था। लेकिन वह तो बहुत आलसी हो गया था, मेहनत भी नहीं करना चाहता था। तो अब इसके आगे क्या होता है, क्या वो खाना खा पाता है, उसकी भूख मिट जाती है या नहीं, वो हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।